अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए किस तरह से dofollow backlink बनाएंगे। तो फाइनली फ्रेंड, आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पे है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी के साथ अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, dofollow backlink हर एक वेबसाइट के लिए ज़रूरी होता है। अगर आप अपने साइट के ऊपर जल्द से जल्द ट्रैफिक लाना चाहते हैं तो आपको अपने साइट के लिए dofollow backlink ज़रूर क्रिएट करना चाहिए। अभी के डेट में दोस्तों गूगल उसी पोस्ट को, उसी साइट को जल्दी रैंक करवाता है जिस साइट का या जिस पोस्ट का dofollow backlink अधिक होता है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग अपने ब्लॉग पोस्ट या आप लोग अपने साइट के लिए dofollow backlink जरूर क्रिएट करें। अगर दोस्तों आप लोग सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं, हम आ चुके हैं अपने पीसी पे और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप लोग अपने ब्लॉग वेबसाइट या ब्लॉग वेबसाइट के पोस्ट के लिए dofollow backlink कैसे क्रिएट करेंगे। सिंपली दोस्तों इस वीडियो में जो कुछ भी मैं आपको बताने वाला हूं ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है और सबसे आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा जिसकी मदद से आप लोग अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली दोस्तों आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा। सिंपली उसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के ऊपर पहुंच जाएंगे। इसके ऊपर हमने एक आर्टिकल पब्लिश किया है कि भाई आप लोग instant approval dofollow backlink किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप हमने इस वीडियो में बताया है कि dofollow backlink बनाने से आपको क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है। अगर आप लोग अपने ब्लॉग वेबसाइट की रैंकिंग इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आपके ब्लॉग वेबसाइट के ऊपर dofollow backlink ज़रूर होना चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप अपने साइट के ऊपर ट्रैफिक भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी दोस्तों आपको dofollow backlink अपना क्रिएट करना होगा। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप लोग dofollow backlink अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए क्रिएट कर लेते हैं तो आपकी डोमेन का डीएपीए भी इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि डीएपीए कैसे इंक्रीज करना है, तो भाई आपको अपने ब्लॉग पोस्ट के लिए या ब्लॉग के लिए dofollow backlink क्रिएट करना होगा। उसके लिए दोस्तों हमने यहाँ पर एक आर्टिकल लिखा है, उसे आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप पढ़ना नहीं चाहते हैं तो हमने यहाँ पे कुछ लिस्ट प्रोवाइड किया है जहाँ पे दोस्तों आप लोग कॉमेंट के द्वारा dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत तरह का आपको लिस्ट देखने को मिल रहा है। पर्सनली हमने इन सारे लिस्ट के ऊपर लगभग हमने कमेंट करके dofollow backlink क्रिएट किया है, वही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये डोमेन है, इसको आपको यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे न्यू टैब में आपको इसे ओपन करना है। ओके, इस साइट के ऊपर पहुंचने के बाद आपको बहुत तरह का यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलेगा। कोई भी एक पोस्ट आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। चलिए हम इसे यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट कैसे बनाना है चलिए मैं आपको दूसरे टैब में ओपन करके बता देता हूँ। जब दोस्तों आप लोग इस साइट का कोई भी पोस्ट ओपन करेंगे, आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको लॉगिन और रजिस्टर बटन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे रजिस्टर बटन के ऊपर क्लिक करके अपना यहाँ पे अकाउंट बना लेना है, ठीक है। यूज़र नेम, ईमेल आईडी और लोकेशन डालने के बाद आप कैप्चा फिल करके क्रिएट अकाउंट कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है। अकाउंट बन जाने के बाद उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कोई भी पोस्ट आप यहाँ पे ओपन करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, और साथ में यहाँ पे आपको कमेंट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों सब्जेक्ट में आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ इन्फॉर्मेशन दे दें। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, आपको आर्टिकल पढ़ लेना है, इसमें क्या बोला जा रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कमेंट वगैरह भी आप यहाँ पे देख लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो आपको सब्जेक्ट लिखना है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको कमेंट जो करना है वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। एंकर टैग का आपको इस्तेमाल करना है, वो कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। गूगल पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है एंकर टैग और आपके सामने ये साइट ओपन हो जाएगा। इसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ट्राई it your self के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इन सब टैग को यहाँ से हटा देना है, ओके, इनको भी हटा देना है, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पोस्ट का यूआरएल या अपने साइट का यूआरएल डालना है। वो कैसे डालना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा एक पोस्ट है, ठीक है। इसका यूआरएल हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है और इसका जो भी नाम देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लिखेंगे। चलिए इसका नाम भी दे देते हैं, इतना हम दे देते हैं, ओके। इसके टाइटल को हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रन बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके एक बार चेक कर लेंगे कि आपका साइट यहाँ पे ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा साइट सक्सेसफुली ओपन हो रहा है। अब आपको इस कोड को यहाँ से कॉपी कर लेना है, कंट्रोल ए दबाना है, कंट्रोल सी दबाना है, ठीक है। यहाँ से ऐसे भी कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आपको जाना है, यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा जो कमेंट है ये सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है, ठीक है, न्यू आईडी, ओके। और यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं जो लिंक हमने लगाया है वो लिंक यहाँ पे प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। अब इसको चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं कि dofollow backlink है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये dofollow backlink है। चलिए हम इसे और एडिट कर देते हैं, एडिट एस HTML के ऊपर क्लिक करके और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कहीं पे भी नो फॉलो backlink नहीं बोला जा रहा है। ओके, ये 100% dofollow backlink है। तो इसी तरह से दोस्तों आपको यहाँ पे backlink बनाना है। अब चलिए मैं आपको दूसरे साइड के बारे में बताता हूँ। दूसरा साइड हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको विजिट करना है। चलिए इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम लोग यहाँ पे इसे पेस्ट करके क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये साइड यहाँ पे ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे ब्लॉग के ऊपर जाना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत तरह का आर्टिकल देखने को मिल जाता है। ओके, सिंपली दोस्तों कोई भी एक आर्टिकल आप यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद इस आर्टिकल को अगर आप रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हो, वरना दोस्तों आप लोग यहाँ पे डायरेक्ट कमेंट करेंगे। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, जैसे लिख देते हैं वेरी गुड। उसके बाद हम लोग यहाँ पे एच टी एम एल कोडिंग का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला कोडिंग को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको इसे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे नाम डाल देना है और ईमेल आईडी डाल देना है और वेबसाइट का यूआरएल डालना है। उसके बाद फ्रेंड आप इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे साइट के ऊपर जो भी नया पोस्ट है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आप लोग यहाँ पे पोस्ट कमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो कमेंट है ये सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है और वो दिख भी रहा है, ठीक है, अप्रूव भी हो चुका है। कोई भी बंदा इस लिंक के ऊपर क्लिक करके हमारे साइट के ऊपर पहुंच सकता है। ओके, अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे कितना लिस्ट है। यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत तरह का आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगा। आप सारे के ऊपर कमेंट करके अपना dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक साइट के बारे में और बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो साइट है इसके ऊपर भी आपको रजिस्टर करना होगा, ठीक है। चलिए मैं इसे यहाँ पे न्यू टैब में ओपन करता हूँ, ठीक है। जब दोस्तों आप लोग इस साइट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन करने के बारे में बोला जाएगा। लॉगिन करना दोस्तों बहुत ही आसान है, सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना सब्जेक्ट लिखना है, कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमने यहाँ पर कुछ देर पहले ही एक कॉमेंट किया है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा लिंक है। ओके, तो इसके ऊपर अगर कोई बंदा क्लिक करता है तो डायरेक्ट हमारे साइट के ऊपर ये पहुंच जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको कमेंट कैसे करना है। सब्जेक्ट में आप न्यू आईडी या कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भी आप कुछ भी देना चाहते हैं, चलिए हम दे देते हैं वेरी गुड।
ओके, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एच टी एम एल कोडिंग जो हमने आपको बताया था कैसे बनाना है, ठीक है, उसे आपको यहाँ पे बना लेना है एंकर टैग। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आप प्रीव्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रीव्यू बटन आपका कुछ इस तरह का यहाँ पे दिखेगा जब ये पब्लिश हो जाएगा तो। अब दोस्तों आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा कमेंट सक्सेसफुली यहाँ पर पब्लिश हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी के अभी हमने इसे पब्लिश किया है। चलिए मैं आपको इसका भी लिंक यहाँ पे चेक करके दिखा देता हूँ। इंस्पेक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। ओके, उसके बाद फ्रेंड हम लोग इसे एडिट एच टी एम एल कर लेते हैं और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कोई भी यहाँ पे नो फॉलो backlink के बारे में नहीं बोला जा रहा है, ये कम्प्लीटली dofollow backlink है। ओके, तो इसी तरह से आपको कमेंट के द्वारा बहुत ही आसानी के साथ अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। हमने दोस्तों यहाँ पे जितने भी साइट आपको बताया है सबके ऊपर आपको backlink मिल जाएगा। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये भी साइट है, इसके ऊपर भी आप लोग backlink क्रिएट कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने पहले से backlink क्रिएट करके रखा हुआ है आपको दिखाने के लिए, ये इंस्टेंट अप्रूव हो जाता है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे भी आपको मैं दिखा देता हूँ, ये भी साइट है, इसके ऊपर भी हमने अभी के अभी यहाँ पे dofollow backlink क्रिएट किया है। ठीक है, चलिए मैं आपको यहाँ पे इसको भी इंस्पेक्ट के ऊपर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि किसी भी तरह का नो फॉलो backlink के बारे में यहाँ पे नहीं बोला जा रहा है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं dofollow backlink है कंप्लीट। जितना भी लिस्ट मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ सारा लिस्ट के ऊपर आप कमेंट करके बहुत ही आसानी के साथ अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए dofollow backlink क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे भी दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा dofollow backlink यहाँ पे क्रिएट हो चुका है कमेंट के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी बंदा इसके ऊपर क्लिक करके हमारे साइट के ऊपर पहुँच सकता है। चलिए मैं इसे यहाँ पे न्यू टैब के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डायरेक्ट हमारे साइट के ऊपर ये पहुँच रहा है और हमारा पोस्ट ही यहाँ पे ओपन हो रहा है। तो इसी तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे भी क्रिएट किया है। ओके, और हमने यहाँ पे भी क्रिएट किया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे भी क्रिएट किया है। ठीक है, जब हम यहाँ पे माउस लेके जाते हैं तो देख सकते हैं नीचे में डिजिटल इसराइल। चलिए हम इसे न्यू टैब में ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा साइट ओपन हो रहा है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी आप लोग कोई भी साइट के ऊपर से dofollow backlink बनाएंगे तो उसका डी ए पी ए आप चेक कर लेंगे और स्पैम स्कोर भी आप चेक कर लेंगे। बहुत ऐसी साइट आपको मिल जाएगी जहां से दोस्तों आप लोग डी ए पी ए चेक कर सकते हैं। ओके, और उसका स्पैम स्कोर भी आप साथ में चेक कर सकते हैं। हमारे सामने ये डोमेन है, चलिए मैं आपको फर्स्ट डोमेन का डी ए पी ए और स्पैम स्कोर यहाँ पे चेक करके दिखाता हूँ। I am not robot के ऊपर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बोला जा रहा है माउंटेन, ठीक है, तो हम यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हैं। वेरीफाई करने के बाद चेक बटन के ऊपर क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, अब यहाँ पे दोस्तों उसका डीए है पचास, पीए है इक्यावन और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका स्पैम स्कोर जो है वो एक परसेंट। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी साइट से backlink बनाते हैं तो उसका स्पैम स्कोर आप ज़रूर चेक कर लें, एक से पाँच के बीच में हो तभी दोस्तों आप लोग वहाँ पे backlink बनाएं। अगर दोस्तों पाँच से अधिक होता है तो आप उसके ऊपर backlink नहीं बनाएं। अगर दोस्तों आप लोग ऐसा करते हैं तो हो सकता है गूगल आपके साइट को पेनलाइज कर दे। तो इसी तरह से दोस्तों आपको backlink बनाना है। हमने आपको बहुत सिंपल प्रोसेस बताया कि कैसे आपको बनाना है और इस आर्टिकल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। डायरेक्टली आप लोग यहाँ पे पहुँच करके जितना भी आप लोग backlink बनाना चाहते हैं बना सकते हैं।
तो फाइनली फ्रेंड ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.